छोटा सा बहाना चाहिए, तुम दुफैर में अपनी प्यारी मीठी नीन लेने जाहिरे होते हो कि अरे बेटा मैं थोड़ा पास में ही आया था, तो सोचा तुमारे घर आ जाता हूँ पर मैं तो जंगलों में रहता हूँ, जंगलों में क्या करने आय थे कही मेरा घर तो जलाने नी आयते, जैसे तुमने मेरा फ्यूचर जलाया मेरे घरवालों को मुझे इंजिनिरिंग करवाने का बोलके रिष्टेदारों की पास ने बहुत भयानक शक्ती है, ये तुमारे मम्मी पापा का दिमाग चेंज कर सकते है बच्चा बोल रहा था कि क्रिकेटर बनना है, तो हमने सोचे चलो क्रिकेट एकेडमी जॉइन करवा देती है क्रिकेड एकेडमी जॉइन करवा देती है भाई साब आपको क्या बच्चे ने बल्ला मारा है कै सर पे नई तो जरा अपना दिमाग लगाईए ये क्रिकेट रिकेट में कुछ नहीं रखा वो अपने विकास जी की लड़की बोल रही थी सिंगर बनूंगी कुछ हुआ नी तो अब नुकर नाटक में पेड़ बनती है मैं हूँ एक जादूई पेड क्या हम ये पेड का रोल हटा सकते है वैसे भी ये नाटक खरगोस और नेवले की जुगलबंदी के बारे में है और क्या मुझे कोई बताएगा इदर असली नेवला किसने छोड़ा अब हमारी फैमिली में एक रिष्टेदारे सा होता ही है जिसे न वो जोर से ज्यान देने के आदत होती है इसे लगता है कि पूरे ब्रह्मान तो ज्यान ना इसके पास ही है और इनका मन पसंदिन्दा काम होता है लोगों को अड़वाइस देना तुमने टैंथ पास करी अब सब्जेक कौन सा लेना है वो ये बताएंगे लगी एक पूरा गेम ही तो है भाई साब आप इसको बनाओ डाक्टर बहुत स्कोप है मतलब इसकी मा का मू में रजनी गंदा और कदमों में दुनिया इस वीडियो की स्क्रिप्ट लिखने वाले को तो चपलों से मार देना चाहिए तुम्हें पता ही रिष्टेदारों की नजरना अपने बच्चे से जादा दुसरे के बच्चे पे होती है कल को अगर कोई कांड भी कर दूगे न तो एक बार को पुलिस को नहीं पता चलेगा लेकिन इन्हें इन्हें जरूर पता चलेगा अरे ओफिसर मेरी दादी जूट बोल रही है मैंने उनकी बद्दी सी से पीट नहीं खुजाई मिस्टर आयू यू आर अंडर अरेस्ट लेकिन आपके पास तो मेरी खिलाफ कोई सबूत ही नहीं था हाँ सबूत नहीं था लेकिन अब है मिलो तुमारे फूफ ऐसे इनने बिजली के खंबे पे चड़के तुमारी क्राइम करते हुए फोटोस खीची है हलाकि वो बात अलग एक हम्मे से नीची उतरते समय इनकी पैंट के साथ चड़ी भी फट गई लेकिन उसका टेंशन तुम मत लो पैंट और चड़ी दोनों सही सलामत दरजी के पास पहुच चुकी है वो सुबह तक राफू करके दे देगा शाम तक शाम तक और यह रही तुमारी फोटो गिरफतार कर लेजिए मुझे अब जब भी रिष्टिदार तुमारे घर आते हैं तुमारे मम्मी पापा तुम्हें उनसे बात चीत करने के लिए बोलते हैं और तुम्हें नहीं पता होता क्या बात करनी है इतनी आजीब सिच अब कुछ रिसिदार ना तुमारे सिदे घर आते हैं और तुम्हें तुमारे बचपन की अजीब से यादे बताने लग जाते हैं बिड़े तेको यादे एक बार मेरे तेको तेरी लंगोट की बल उठाके पंखे पे लटका दिया था और तेरी मा ने अंजाने में पंख़ा खोल दिया था वो भी पांच की स्पीट पे मरते मरते बचा था तू उस समय तुम्हारे दिमाग में बस एक ही बात आरी होती है कौन है ये आदमी और बचपन में ये मुझे क्यों मारना चाता था पिड़े यादे एक बार तू खुले में मूत रहा था तो तेको एक बंदर ने आगे पकड़ लिया था इतनी बेकार यादे बताएंगे तुम्हें बचपन की और पता नहीं बटवे के कौन से कोने में इनकी पास वो फोटो भी रखी होती है ये देखो नुनी खिचलिती बंदर ने इसकी अब ये तो ना फिर भी ठीक है तुम्हारे साथ कभी ऐसा ह हुआ है तुम्हाराम से एक चड़ी में बैठे हो और जेल जेसे कटोरे में दाल चावल खा रहे हो ठंडी ठंडी हवा चल रही है और सब कुछ मस्त चल रहा है लेकिन एकदम से तुम्हारे घर पे दस रिष्टेदार आ जाते हैं अब जरा सोचो उस चड़ी पे दाल चाव खाते हुए बच्चे पर क्या बीत रही होगी तुम्हें वहां से भागने तक का मोका नहीं दिया जाएगा भाई पूरा दिमाग सुनने पड़ जाता है इतने सारे रिष्टेदारों के सामने ए छोटू अपने मालिक को बुलाना तो जरा मम्मा अच्छे ये इनका बेटा ह अब ये रिष्टेदार ने काफी अलग अलग प्रकार के आते हैं जैसे फैमिली में कोई बहुत बूरा दादा जी नहीं होता है जिसके दिल की जगवी बैटरी लगी होती है इसे परिवार वाले मर नहीं नहीं देते इन्हें कुछ हुआ फट से ऑपरेशन भाई आदा रो कोल्टरिंग उड़ाने से मना कर रहे हैं क्योंकि अगर कोल्टरिंग का एक बीबूंद दादा जी की बैटरी पे गिरा तो तुमारा दादा जी टाइम बम की तरह फट जाएगा खेर जो भी कहलो रिष्टेदार हमारे घर से जाते समय अपनी पोटली से थोड़ा धन वो हम सबसक्राइब करो चाहें तो ये 20 पन शुर्पे का लुलि नोट ले लो लेकिन सबसक्राइब करो मेरी आखे तुम भी है करो अभी मेरे बच्चे कर दो यार क्या तुमारे बच्चससे दोस्ति करेगा चले जाओ यहां से तुमारा बच्च्च सूरत बच्चा लेकर एजे पे भी फॉलो सब्सक्राइब कर देना अब मुझे भी जाना है क्योंकि मेरे बच्चे का पेट खराब है और